आइए इस वीडियो में जानते हैं grey market क्या होता है। Grey market एक तरह से अनऑफिशियल और अनरेगुलेटेड मार्केट होती है, जहां शेयरों का कारोबार मुख्य एक्सचेंजों पर लिस्ट होने से पहले ही किया जाता है। अगर हम नॉर्मल exchange की बात करें, जैसे national stock exchange, Bombay stock exchange, वहाँ पर कोई मानवीय हस्तक्षेप नहीं होता है। लेकिन grey market में जो exchange होते हैं वहाँ पर मानवीय इंटरफेरेंस होती है और ऐसे लेन देन रेगुलेटरी दायरे के बाहर होते हैं, लेकिन इन्हें नॉर्मली अवैध नहीं माना जाता है। Grey market में जो premium होता है वह अतिरिक्त कीमत है जिसे निवेशक शेयर के स्टॉक एक्सचेंजों पर लिस्ट होने से पहले आईपीओ मूल्य पर भुगतान करने के लिए तैयार हैं। फॉर एग्जांपल, यदि आपके आईपीओ के लिए इश्यू प्राइस हज़ार रुपये प्रति शेयर है, स्टॉक grey market में हज़ार पचास पर ट्रेड कर रहा होगा, तो आपके आईपीओ का जीएमपी जो है वो पचास रुपये एक्स्ट्रा होगा। अब हम इसमें कैलकुलेशन कैसे करते हैं? ऐसा माना जाता है कि अगर शेयरों के अलॉटमेंट की संभावना बढ़ जाती है तो इसका मतलब ये होता है कि बिक्री के लिए अधिक स्टॉक्स अवेलेबल हैं और जीएमपी उस केस में काफ़ी ज़्यादा गिर जाएगा। यदि आवंटन की संभावना कम हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि कम शेयर उपलब्ध होने के कारण जीएमपी अधिक होगा। तो यानी कि इस तरह से जो जीएमपी है वो ऊपर नीचे होता रहता है। जीएमपी अधिक कम कब होता है? अब क्वेश्चन ये भी आता है कि कभी ज़्यादा हो रहा है कभी कम हो रहा है, तो किस कंडीशंस में होता है? यदि किसी आईपीओ को मजबूत डिमांड मिलती है, किसी ने आईपीओ इशू किया है, रिलीज़ किए हैं अपनी कंपनी के, और अगर उसकी मार्केट में डिमांड ज़्यादा है तो उसका जीएमपी बहुत ज़्यादा होता है और लिस्टिंग पर स्टॉक में संभावित ग्रोथ का संकेत देता है। इसी तरह से अगर आईपीओ की मांग कमज़ोर है मार्केट में, लोग ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं, तो उस केस में जीएमपी कम हो जाता है। जीएमपी में इस तरह के रुझानों को देख करके ट्रेडर स्टॉक पोस्ट लिस्टिंग की दिशा देख सकते हैं, यानी कि आप इसका मार्केट में अंदाज़ा लगा सकते हैं जीएमपी के बेसिस पे। मार्केट एक्सपर्ट्स का कहना है कि आमतौर पर कोई भी शेयर जीएमपी प्राइस के आसपास 15 से 20 परसेंट के बीच लिस्ट होता है। यदि जीएमपी मूल्य 200 है तो ये संभावना है कि स्टॉक 230 से 240 की सीमा में लिस्टेड होगा। आईपीओ में शेयर खरीदने के लिए जो खरीदार होते हैं नॉर्मली grey market ब्रोकर्स के पास जाते हैं और कीमत या premium पर खरीदने की पेशकश करते हैं। फिर ब्रोकर जो होता है वो पॉसिबल विक्रेताओं से संपर्क करते हैं। एक व्यक्ति शेयर तब बेचेगा जब वह निश्चित नहीं होगा कि शेयर किस लेवल पर लिस्ट होगा और वह उसे होल्ड करने का जोखिम नहीं लेना चाहता है। लेकिन अगर किसी को पता है कि इसकी वैल्यू बढ़ने वाली है तो वो उसको नहीं बेचेगा, वो सेव करके रखता है। उम्मीद करते हैं वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। Thanks for watching.